आइए दोस्तों whip के कॉन्सेप्ट के बारे में जानते हैं। Whip एक ऐसा ऑफिशियल है किसी पॉलिटिकल पार्टी का जो उस पार्टी के डिसिप्लिन को इंश्योर करता है लेजिस्लेचर के अंदर, और whip एक तरह से वर्ब फॉर्म में डायरेक्टिव भी है, यानी कि इंस्ट्रक्शन है कि पार्टी के मेंबर्स को लेजिस्लेचर के अंदर उसी के हिसाब से वोट देना है। इंडिया के अंदर ना तो संविधान में और ना ही किसी कानून में whip की डेफिनेशन या उसका मेंशन है, लेकिन भारत के अंदर हर पार्टी अपने एमपी और एमएलए को वोट करने और प्रेजेंट होने के लिए whip इशू कर सकती है। एक वन लाइन whip हर मेंबर को अलाउ करता है कि वो कम से कम अब्सटेन तो ज़रूर कर सकता है वोटिंग में। टू लाइन whip हर मेंबर को प्रेजेंट होने के लिए मजबूर करता है, और तीन लाइन whip स्ट्रॉन्गेस्ट तरीके का whip है जिसमें पार्टी की बात मानना यानी कि उनके हिसाब से वोट करना अनिवार्य होता है, कंपलसरी होता है। एंटी डिफेक्शन लॉ यानी संविधान के टेन शेड्यूल के हिसाब से अगर आप पार्टी के whip को डिफाई करते हो तो आपकी डिस्क्वालिफिकेशन भी हो सकती है।